आज हम बनाएंगे ब्राइडल पफ और किस तरीके से उसमें जो स्टफिंग फिक्स करेंगे जिससे कि हमारा जो पफ है बहुत अच्छे तरीके से क्रिएट हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ईयर टू ईयर सेक्शनिंग लेनी है इस तरीके से। मैं यहाँ पर अभी डमी में बता रही हूँ, आप रियल क्लाइंट में करोगे तो आपको सेम इसी तरीके से करना है। हेयर का आप कुछ भी काम करोगे तो आपको ईयर टू ईयर सेक्शन लेना बहुत ज़रूरी है और सेक्शन आपके नीट एंड क्लीन होने बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर ये सेक्शनिंग ली है। अब हम क्या करेंगे कि फ्रंट वाले हेयर्स को ना इस तरीके से यहाँ पर फिक्स कर देंगे एक सेक्शन क्लिप क्लिप की हेल्प से। सेक्शन क्लिप अगर आप ये क्रोकोडाइल सेक्शन क्लिप यूज़ करते हो जो कि बहुत ही अच्छी होल्डिंग में, फिर हम क्या करेंगे क्राउन एरिया से एक सेक्शन लेंगे और इस तरीके से ये स्टफिंग इसमें फिक्स करेंगे। इससे क्या होगा कि वैसे तो हमारा जो पफ है ना वो बैक कॉम्बिंग करके भी बन सकता है, लेकिन इससे उसको ना एक मजबूत बैक बेस मिल जाएगा। ब्राइडल के क्या होता है फ़ोटो शूट वगैरह में तो अ, मतलब हाथ रखते हैं सर पे, दुपट्टा होता है, हैवी दुपट्टा हो जाता है, तो कहीं ना कहीं हमारा जो पफ है जो कि हम बैक कॉम की हेल्प से बनाते हैं, थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क आ जाता है। इस तरीके से अगर आप एक बेस क्रिएट करते हो ना तो हमारा जो बेस है वो काफ़ी स्ट्रांग बनता है और इसके ऊपर फिर हमें ज़्यादा बैक कॉम करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको ये जो बेस है ना उस जगह पर प्लेस करना है, उस जगह पर बनाना है जहाँ पर आपको वॉल्यूम चाहिए, ठीक है। तो देख सकते हैं इनमें हमने, इसमें हमने तीन तरीके से जूड़ा पिन लगाई है, देखिए कुछ इस तरीके से। और ये जो बेस है ना ये अच्छे से फिक्स होना चाहिए, ऐसे नहीं कि ये मूव कर रहा है अपनी जगह से। नीट एंड क्लीन ना बने तो चलेगा, लेकिन फिक्स अच्छे से होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे कि फ्रंट से धीरे-धीरे पतले-पतले सेक्शन लेंगे और जो सेक्शन आएंगे ना वो पूरे ईयर टू ईयर नहीं आएंगे, सिर्फ हमारे बॉक्स एरिया में से सेक्शन लेंगे इस तरीके से और इनको ना रूट में ज़्यादा बैक कॉम करेंगे, क्योंकि रूट में वहाँ पर हमें जो है स्पेस खाली नहीं छोड़ना है, क्योंकि वॉल्यूम तो हमें मिल चुका है कि कितना हाई हमने पफ रखना है, बस हमें रूट में ज़्यादा बैक कॉम्बिंग करनी है। और बैक कॉम के लिए जितना आप पतला पतला सेक्शन लो उतनी ही अच्छी आपकी बैक कॉम्बिंग होगी, उतना ही अच्छा आपका बेस बनेगा और उतना ही अच्छा आपका पफ का जो है साइज बनेगा। तो मैं यहाँ पर हेयर स्प्रे नहीं करूँगी क्योंकि मुझे ये हेयर स्टाइल अभी रिमूव करना था। आप जब क्लाइंट के करेंगे तो आप इसमें साथ ही साथ हेयर स्प्रे भी फिक्स करते रहेंगे ताकि आपने जो बैक कॉम्बिंग की है वो खुले ना। इस तरीके से स्टार्टिंग के जो हार्ड आप बैक कॉम्बिंग करेंगे उसमें आपके हेयर्स हो सकते हैं कि रफ दिखें, लेकिन जैसे जैसे आप धीरे धीरे सेक्शन लेंगे वैसे वैसे आपको लाइट बैक कॉम्बिंग करनी है ताकि हमारे जो सेक्शन है वो फ्रंट से नीट एंड क्लीन दिखे। देखिए कुछ इस तरीके से आपको बिल्कुल भी बड़ा सेक्शन नहीं लेना है, आपको सिर्फ बॉक्स एरिया से सेक्शन लेना है और इस तरीके से उस स्टफिंग के ऊपर डालते रहना है जो कि हमने स्टार्टिंग में क्रिएट कर दी थी। अगर आपको टीका लगाना है तो आपको ना स्टफिंग लगाने से पहले ही टीका फिक्स करना है।
ऐसे हेयर स्टाइल में बाद में टीका फिक्सिंग नहीं होती है, उसमें बहुत दिक्कत हो जाती है। इस तरीके से लास्ट में हम सारे हेयर लेंगे और बहुत ही हल्के हाथों से बैक, हल्के हाथों से जो है कोम्ब करते हुए, यहाँ पर मेरी डमी थोड़ा सा यहाँ पर मूव कर रही थी तो मुझे थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी हेयर स्टाइल करने में। तो इस तरीके से जो है हम नीट एंड क्लीन और बहुत ही हल्के हाथों से कोम्ब करेंगे। फ्रंट के जो हेयर है उनको अच्छे से फिक्स करते हुए यहाँ पर पिन अप करेंगे। पिन हमको कुछ इस तरीके से लगानी है कि पहले मतलब ये ए, एक ना एक क्रिएट होना चाहिए, एक पिन के ऊपर दूसरी पिन हमें अटैच करते हुए लगानी है जिससे कि हमारी जो पिन है वो सरके ना। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो पफ है वो क्रिएट हो चुका है। और जहाँ कहीं पर भी अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा थोड़ा सा डाउन लग रहा है या थोड़ा सा अप लग रहा है तो उसको भी आप इक्वल कर सकते हैं। साइड के जो हेयर्स हैं उनमें आप लास्ट में वॉल्यूम देंगे हल्का सा, स्टार्टिंग में फ्रंट वाले हेयर्स के साथ ना उनको मिक्स नहीं करेंगे। तो इस तरीके से जब आप हेयर स्टाइल करते हो तो आपके हेयर स्टाइल बहुत ही सुंदर बनते हैं। और आपको अगर हेयर स्टाइल की वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएं। धीरे धीरे करके मैं आप लोगों के लिए और भी हेयर स्टाइल की वीडियोज़ लेकर आऊँगी। जैसे जैसे पार्टी वेयर लुक क्रिएट करूँगी आप लोगों के लिए हेयर स्टाइल भी लेकर आऊँगी। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हमारा पफ क्रिएट होगा और हमें ना पिन किस तरीके से लगाना है ये हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देख सकते हैं आपको ये वीडियो कैसे।